नवरात्रि एक ऐसा पर्व जो पूरे देश में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर इस पर्व का ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व क्या है? आज हम आपको बताएंगे नवरात्रि से जुड़ी वो कहानी जो सदियों से हमारे दिलों में बसी है।
बहुत समय पहले की बात है, असुरों का राजा महिषासुर धरती और स्वर्गलोक में आतंक मचा रहा था। उसने कठोर तपस्या कर भगवान ब्रह्मा से वरदान प्राप्त किया कि कोई भी देवता या पुरुष उसे हरा नहीं पाएगा। इस वरदान के कारण महिषासुर और भी अहंकारी हो गया और स्वर्ग पर अधिकार कर लिया। देवताओं के हाथ से सब भयभीत हो गए और उन्होंने भगवान विष्णु और भगवान शिव से मदद की गुहार लगाई। भगवान विष्णु और शिव ने तब सभी देवताओं की शक्तियों को एकत्रित कर एक अद्भुत देवी की सृष्टि की। ये देवी थी माँ दुर्गा, जिन्हें आदि शक्ति के रूप में पूजा जाता है। माँ दुर्गा को सभी देवताओं ने अपनी अपनी शक्तियां और अस्त्र शस्त्र दिए ताकि वे महिषासुर का विनाश कर सके। माँ दुर्गा ने महिषासुर के खिलाफ युद्ध का बिगुल बजाया और नौ दिनों तक भयंकर युद्ध चला। महिषासुर अपनी शक्तियों का पूरा उपयोग कर माँ दुर्गा को हराने की कोशिश करता रहा, लेकिन हर बार असफल हुआ। अंततः दसवें दिन माँ दुर्गा ने महिषासुर का वध कर धरती और स्वर्गलोक को उसकी क्रूरता से मुक्त किया। इस महान विजय के उपलक्ष्य में नवरात्रि का उत्सव मनाया जाता है। नौ दिन माँ दुर्गा के नौ रूपों की पूजा होती है, जो शक्ति, साहस और ज्ञान की प्रतीक है। दसवां दिन विजय लक्ष्मी के रूप में मनाया जाता है, जो बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। नवरात्रि का यह पर्व हमें सिखाता है कि जब भी बुराई हावी होती है तो शक्ति, साहस और सही मार्ग पर चलने से अंततः जीत सच्चाई की होती है। यह पर्व जीवन में स्त्री शक्ति और उसकी महत्वता को भी दर्शाता है। हर साल लोग इस त्योहार को बड़े धूमधाम से मनाते हैं, माँ दुर्गा की आराधना करते हैं और उनकी आशीर्वाद से शक्ति और समृद्धि की कामना करते हैं। नवरात्रि की यह कहानी हमें प्रेरणा देती है कि हमें हमेशा सच्चाई और न्याय के रास्ते पर चलना चाहिए।
इस पावन अवसर को अपने परिवार और दोस्तों के साथ मिलकर मनाएं। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें। हमें अपने विचार कमेंट में बताना ना भूलें। हमारे चैनल से जुड़े रहे ताकि आप नवरात्रि और अन्य उत्सवों की और भी खबरें और रंगीनियां देख सकें। आप सभी को INBCN NEWS की ओर से नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं।